हेलो दोस्तों, मैं हूं अर्पिता एंड आप सभी का स्वागत है First Time Mom में। सो, आज के वीडियो का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड ज़रूरी है। क्या आप अपने बच्चे को मोबाइल या फिर कंप्यूटर या लैपटॉप या फिर टीवी पे screentime देते हैं? अगर हाँ तो ये वीडियो पूरा ज़रूर से देखिए। एंड अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब दी चैनल, बिल्कुल फ्री होता है, आपको सिर्फ एक क्लिक करना रहता है, तो प्लीज़ ज़रूर से कर दीजिए। तो चलिए अब फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज के टाइम में बच्चों को screentime देना बहुत ही कॉमन हो चुका है, चाहे हो या वो मोबाइल पे हो या फिर टीवी पे हो, कंप्यूटर पे हो, लैपटॉप पे हो। बच्चे कई सारी चीज़ें करते हैं, वीडियोस देखते हैं यूट्यूब पे, कार्टून्स देखते हैं, गेम्स खेलते हैं। क्योंकि इंटरनेट पे बहुत सारी चीज़ों के रिलेटेड कंटेंट रहता है, सब टॉपिक्स के रिलेटेड कंटेंट रहता है। एंड कुछ कंटेंट ऐसा भी होता है जो कि बच्चों की एज के लिए अप्रोप्रिएट नहीं होता है, बच्चों की एज के लिए सही नहीं होता है। तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि हम पूरा टाइम बच्चों के साथ बैठे रहें और कंट्रोल करें कि बच्चा क्या देख रहा है, सही चीज़ें देख रहा है कि नहीं। तो जो हम कर सकते हैं उसके बारे में बात करते हैं। मैं आपको तीन पॉइंट बताऊंगी जिससे कि आप एटलीस्ट बेसिक कंट्रोल कर सकते हैं कि बच्चा सही चीज़ें देख रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो अगर आप बच्चे को मोबाइल पे screentime देते हैं तो उसे आप मोबाइल की जगह टीवी पे screentime दे सकते हैं। मेरे हिसाब से मोबाइल का screentime से टीवी का screentime काफ़ी बेटर है। एटलीस्ट आप वॉच रख सकते हैं कि बच्चा क्या देख रहा है। एंड अगर आपके पास स्मार्ट टीवी है तो आप यूट्यूब का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब आप टीवी में यूट्यूब चला के बच्चों को वीडियोज़ एंड कार्टून्स जो भी देखना है वो दिखा सकते हैं। इससे कि आप एटलीस्ट आपका वॉच रहे कि बच्चा क्या देख रहा है। सेकेंड चीज़ जो आप कर सकते हैं वो ये है कि एज ए पेरेंट आप अपने मोबाइल को ऑलवेज़ पासवर्ड से प्रोटेक्ट रखें। इससे क्या होता है, बच्चे को जब भी आपका मोबाइल यूज़ करना होता है वो आपके पास आएगा एंड अनलॉक करने के लिए बोलेगा। तो इससे क्या होता है, एक कंट्रोल रहता है कि बच्चा जब भी आपका मोबाइल यूज़ करे आपसे पूछ के करे, विदाउट your permission वो यूज़ ना करे। तो ये एक, एक सिंपल सा कंट्रोल है जो कि रखना चाहिए। इससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है मेरे हिसाब से। तो ये एक दूसरी चीज़ है। तीसरा पॉइंट जो है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है एज ए पेरेंट, अगर आपको नहीं पता है तो, कि आप अगर बच्चे को मोबाइल पे या कहीं भी यूट्यूब पे वीडियोस दिखाते हैं तो प्लीज़ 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 आप यूट्यूब Kids ऐप जो है उसके थ्रू ही दिखाइए। यूट्यूब Kids जो ऐप है वो यूट्यूब की सिर्फ, सिर्फ बच्चों के लिए बनाई गई ऐप है जिसमें बच्चों के रिलेटेड वीडियोस आते हैं, कार्टून्स रहते हैं, उनके एजुकेशनल रिलेटेड वीडियोस रहते हैं। तो क्या होता है कि इसमें आप बच्चे की एज के हिसाब से वीडियोस लगा सकते हैं एंड जो सजेशन में जो वीडियोस आते हैं वो भी बच्चों के रिलेटेड ही आते हैं, उनकी एज के रिलेटेड ही आते हैं। तो आपको वो टेंशन नहीं रहता है कि बच्चे, बच्चा कुछ भी और देखेगा, उसकी एज के अप्रोप्रिएट वीडियो नहीं है, वैसा कुछ वीडियो देख लेगा। तो please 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 YouTube Kids app जो है वो डाउनलोड करके आप बच्चों को वही दीजिए वीडियोस के लिए।
हमारा जो रेगुलर वाला यूट्यूब ऐप है उसमें कई सारे वीडियोस रहते हैं जो कि सजेशन में आते रहते हैं, जो कि बच्चे को नहीं देखने चाहिए। तो ये एक चीज़ है, मैंने कई सारे पेरेंट्स को देखा है वो बच्चे को ऐसे ही यूट्यूब यूज़ करने के लिए दे देते हैं, बच्चा कुछ भी देखता रहता है जो कि बच्चे के लिए सही नहीं है। तो ये एक चीज़ का आप ज़रूर से ख्याल रखें। यूट्यूब किड्स ऐप आप आराम से प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस ये कुछ पॉइंट्स थे जो मैं काफ़ी टाइम से सोच रही थी कि मैं आप सबके साथ शेयर करूँ। काफ़ी सारे लोगों को पता भी होगा, लेकिन जिनको नहीं पता है उनके लिए ये पॉइंट्स हैं। प्लीज़ आप ज़रूर से ख्याल रखें। छोटी छोटी चीज़ें हैं लेकिन बहुत मैटर करती है बच्चों के डेवलपमेंट में। अगर नहीं ख्याल रखेंगे तो बच्चों पे उसका ख़राब असर भी पड़ सकता है। तो प्लीज़ इन तीन चीज़ों का ज़रूर से ख्याल रखें। फर्स्ट, मोबाइल, जो मोबाइल का स्क्रीन टाइम है उसे टीवी के स्क्रीन टाइम पे आप शिफ्ट कर सकते हैं। सेकंड जो है आपका मोबाइल पासवर्ड प्रोटेक्ट रखें। एंड थर्ड जो है यूट्यूब किड्स ऐप यूज़ करिए बच्चों को वीडियोस दिखाने के लिए। तो ये था मेरा सिंपल सा इन्फॉर्मेटिव वीडियो। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। एंड आपका व्यू क्या है, आप कैसे कंट्रोल करते हैं, वो भी मुझे कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। तो मैं वापस आऊँगी नए वीडियो के साथ। Till then take care, stay safe and bye bye.